आज के इस वीडियो में दोस्तों हम सीखेंगे घन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना। तो घन एक ऐसी त्रियामी आकृति है जिसमें छह वर्गाकार पृष्ठ होते हैं। तो पार्श्व पृष्ठ क्या होता है? पार्श्व पृष्ठ यानी ऊपर वाले पृष्ठ और इस नीचे वाले पृष्ठ को छोड़ करके जो बाकी के चार पृष्ठ हैं वो पार्श्व पृष्ठ हैं। एक होता है संपूर्ण पृष्ठ और एक होता है पार्श्व पृष्ठ। संपूर्ण पृष्ठ सभी पृष्ठों को संपूर्ण पृष्ठ कहते हैं, लेकिन ऊपर वाले और नीचे वाले पृष्ठ को छोड़ करके चार पृष्ठों को ही पार्श्व पृष्ठ कहा जाता है। जैसे आप एक घनाकार कमरे में अगर बैठे हुए हैं तो उसके फर्श और छत को छोड़ दीजिए तो बाकी जो चारों दीवारें हैं उनका क्षेत्रफल पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल कहलाएगा। तो मान लेते हैं यहाँ जो घन है उसकी भुजा ए है, यानी लंबाई ए है, चौड़ाई ए है और ऊंचाई भी ए है। तो इसका पार्श्व पृष्ठीय जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा? तो पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल क्षेत्रफल बराबर होगा चार पृष्ठों का क्षेत्रफल। तो जो चार पृष्ठ हैं वो सभी क्या हैं? वर्गाकार हैं, और वर्गाकार पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है वो होता है भुजा का स्क्वायर, यानी पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होगा चार गुणे भुजा का स्क्वायर। इसे हिंदी में भी लिख दें, चार गुणे भुजा का स्क्वायर। अब मान लेते हैं कि इस घन की भुजा है 12 सेंटीमीटर, तो इस घन का जो पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा? तो पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल वो बराबर होगा फोर ए स्क्वायर। तो चार भुजा कितना है? बारह, इसका स्क्वायर, तो चार गुणे बारह का वर्ग करेंगे तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा। आप गुणा करेंगे, चार चौके सोलह के छः हासिल आए एक, चार चौके सोलह एक सत्रह के सात हासिल आए एक, चार के निम चार एक पाँच, पाँच सौ छिहत्तर और जो आएगा सेंटीमीटर का स्क्वायर। तो यह है उत्तर। चलिए अगला हम उदाहरण भी देखते हैं। प्रश्न है छः सेंटीमीटर भुजा वाले घन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। कोई घन है, घन की भुजा कितनी है? ए बराबर छः सेंटीमीटर। अब कह रहा है छः सेंटीमीटर भुजा वाले घन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालें। तो घन का घन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होता है चार गुणे भुजा का स्क्वायर। तो चार गुणे भुजा कितनी है? छः है, तो छः का स्क्वायर, चार गुणे छः का स्क्वायर क्या हो जाएगा? छत्तीस हो जाएगा। और छत्तीस का गुणा चार से करेंगे तो चार छक चौबीस के चार हासिल आए दो, चार तिया बारह और दो हो गया चौदह, तो एक सौ चौवालीस और जो मात्रक आएगा वो होगा सेंटीमीटर का स्क्वायर।